सबसे पहले देखिए इतिहास में 24 फरवरी को हुआ क्या था, तो 1304 ईस्वी 14 फरवरी 1304 को जो अरब यात्री विद्वान लेखक जो है इब्न बतूता का जन्म उत्तर अफ्रीकी के जो मोरक्को देश में हुआ था और उसका प्रसिद्ध जो नगर था वो था तांजियर, वहीं हुआ था। और वह Mecca, Medina, Iran, Crimea, Khiva, Bukhara होता हुआ अफगानिस्तान के राज्य जो है भारत के सिंध प्रांत में तेरह सौ चौंतीस ईस्वी में आया था भारत। और उस वक्त दिल्ली में सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था। मोहम्मद बिन तुगलक ने बारह हजार दिन दिनार की तनख्वाह पर उसे शाही काजी बनाया और आगे उसे तुगलक ने दूत बनाकर चीन रवाना कर दिया। उसके बाद 24 फरवरी सत्रह सौ उनचालीस को जो करनाल का युद्ध हुआ था, यह युद्ध नादिर शाह और मुगल सम्राट मुहम्मद शाह के मध्य लड़ा गया था। और नादिर शाह के आक्रमण से भयभीत होकर मुहम्मद शाह अस्सी हजार सेना लेकर जो निजामुल कमरुद्दीन और खान दौरव के साथ आक्रमणकारी का मुकाबला करने के लिए चल पड़े थे। और उसके बाद शीघ्र ही जो अवध का नवाब सादत खां भी उसके साथ आगे मिला। और करनाल युद्ध तीन घंटे तक चला था और नादिर शाह ने मुगलों को पराजित कर दिया था। और आगे नादिर शाह ने दिल्ली में प्रवेश किया और कत्लेआम कराया। वापस जाते समय वह अपार धन के साथ तख्त ताउस और कोहिनूर हीरा भी साथ ले गया था। उसके बाद 24 फरवरी का जो नेक्स्ट इतिहास है वो है कि 24 फरवरी को प्रतिवर्ष जो है केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया जाता है। वित्त मंत्रालय के द्वारा इसको मनाने के उद्देश्य जो है आम लोगों में उत्पाद शुल्क और सेवा शुल्क की अहमियत को बताना है। और 24 फरवरी उन्नीस सौ चौवालीस को केंद्रीय उत्पाद शुल्क और नमक कानून बनाया गया था। देश के औद्योगिक विकास में केंद्रीय उत्पाद शुल्क विभाग की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। उसके बाद 24 फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को तमिलनाडु की पूर्व मुख्यमंत्री जयललिता का जन्म तमिल ब्राह्मण परिवार में हुआ। जयललिता ने तमिल, तेलुगु, हिंदी फिल्म में कार्य किया। उन्नीस सौ सतहत्तर में जब एमजीआर तमिलनाडु के मुख्यमंत्री बने तब जयललिता ने सक्रिय राजनीति की शुरुआत की और वे आम जनता में अम्मा के नाम से लोकप्रिय थीं। उन्होंने चौदह वर्ष से अधिक समय तक तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य करा और वर्ष 2016 में इनकी मृत्यु हो गई।